सागर भाया मुझे एवेंजर्स टेक्नालोजी को असल दुनिया में उतारना है एवेंजर्स के पास जो भी टेक्नालोजी है वो मुझे रियालिटी में चाहिए क्या यह रियालिटी हो सकती है अब मेरे भाई एवेंजर्स में अगर कोई टेक्नालोजी में सबसे आगे हैं तो वो है Mr. Tony Stark the Iron Man मुझे नहीं लगता पूरे मार्वल में पूरे टेकनोलोजी के मामले में अगर कोई सबसे स्मार्ट आत्मी है तो उनसे कोई स्मार्ट आत्मी है आज इसके बारे में बात करने वाले हैं कि Tony Stark inspiration और पती Tony Stark का Ironman इस दुनिया में सही में हो सकता है किया यह राट करते हैं अज़ी बात करते है वो था एक artificial intelligence खुद का उनका एक assistant जिसका नाम था Jarvis अब यह जो Jarvis है यह क्या था यह एक AI based assistant था जैसे कि आपके phone में अभी आपको देखने को बलता है Google Assistant यह उसी की चरम सीमा पर पहुँचके अगर कोई चीज बनी तो वो Jarvis है अभी आपके phone में जो गूगल assistant है ना वो भी artificial intelligence का इस्तेमाल कर रहा है neural network नहीं है उसमें neural network क्या होता है मैं उसके बाद में बात करूंगा लेकिन वही है आपके phone में जो है वो शुरुआती दौर का है बच्चा है और जो टोनी स्टार के वो उसका दाधा है मतलब बहुत हाई लेवल का अब वो हाई लेवल का कैसे बना अब बुले सागर भाई आपने बोल दिया कि वह बहुत हाई लेवल का artificial intelligence का असिस्टेंट है विच्टेंट है लेकिन वह इतना हाई लेवल का कैसे बना क्यूंकि उसमें कृत्मिक रूप से इंसानी सोच समझ और यह जो भी सोचने की शमताय है काम करने की का तरीका है उसको डाला गया बुलेंगे सागर भाई यह मशीनों में इंसानों की तरह सोचने का तरीका कैसे डाला जाता है उसका एक्जामपल है neural network इंसानी दिमाग को study किया गया पहले इस artificial intelligence को या ऐसी चीज़ों को बनाने से पहले उसको study किया कि हमारा जो neural network है हमारे brain के अंदर neural networks होते हैं अलग-अलग nodes होते हैं डेंड्राइट होते हैं neuron कैसे काम करता है अपने biology में पढ़ा होगा उसी रूप से mimic करने का क्रित्मिक रूप से ऐसे algorithms create करना जो की हमारे human brain के neural networks और neurons को mimic कर सके उस तरह से काम कर सके कहलाता है क्या neural network in machines तो उसमें फैसले लेने की शक्ति इंसानों की तरह सीखने की शक्ति समझने की शक्ति आ जाती है कंप्यूटर में क्रित्मिक रूप से यह कोई biological चीज नहीं होती मशीनी लैंग्विज या coding से बना ही जाती है तो इसके लिए आपको है लेवल का कोडर और बहुत अच्छा प्रोग्रामर होना जरूरी है तब ही आप ऐसी चीज बना सकते हो तो यहां पर मैंने आपको बत क खाल से यह 10 साल लगेंगे इस लेवल का artificial intelligence बनाने में या 10 नहीं तो 5 साल तो कम से कम लगेंगे अगर कुछ कुछ करिश्मा हो गया क्योंकि यू नेवर नो कुछ ऐसी चीज बन जाए कोई ऐसा genius सामने आ जाए जो इस तरह का artificial intelligence आपके सामने रखते हैं यह तो रही बात यह आ गया कहां से वकांड़ा से आप जानते होंगे जिस पोनाया वाइब्रीनियुम से बना हुआ वाइब्रीनियम जैसी आप बाएब्रीनी नमी इना मैं कि ऐसी कोई होती न ही लेके असी बहुत साथे तवह उसे बहुत सारे मेटीरियल मिले हैं जो की बहूँत स्ट्रॉ कुरा झाला को उत्ता पत्ता स्टीन का जाला बनाया जाए तो उससे ज्कूर्ण है को एक्स्पॉर नहीं की गई रहा कभी ऐसा चीज निकल कर आये को, कैसी चीज निकल कर आए जो सच में वाइब्रीणियम जाएएं हो अभी तरी सबस्क्राइब अब बात करते हैं उड़ने की शक्ति, like जो भी वहाँ पर jet engines लगे हुए, पैर में, हाथ में लगे हैं, repulsor, blaster लगे हैं, तो क्या ही हम possess करते हैं, जी हाँ, ये technology हम possess करते हैं, flying man देखने को मिला है, ऐसा suit देखने को मिला है, जीने पहन कर आप jet engines है, हाथ में दो-दो jet engines है, कमर पर एक jet engine है, और इतने बड़े jet engines को लगाना मेरे हिसाब से अभी नाममकीन है, जीने कोई चीज नहीं होती, बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो जो देखने को मिला है अभी सही वक्त में, world record भी बनाया किसी ने, आप अगर YouTube करोगे, flying suit, jet suit आप बोलोगे, तो आपको देखने को मिलेगा, एक अलग company, एक separate company है, जो कि jet engines वाले मतलब suit बनाती है, लेकिन वो iron man जैसे दिखते नहीं है, उसका flight timing भी बहुत कम है, और इस से अगला सवाल उठता है हमारा, कि इतनी जादा energy, इतने पतले और छोटे suit में, कहां से आएगी, वहाँ पर arc reactor की बात होती है, iron man suit में, arc reactor की बात हो जाज करनी की ज़र्द परती है, बहुत सारी movies में देखने को मिला है, लेकिन ऐसा कुछ बना दिया जाए कि इतनी पतली चीज में, इतनी power कैसे store की जाए, ये एक problem है, ऐसा arc reactor है, ऐसी कोई भी चीज अभी तक नहीं बनी है, जो इतनी छोटी सी हो, लेकिन इसमें बहुत सार उर्जा को store किया जा सके, और इसको longer period of time के लिए इस्तुमाल किया जा सके, हमारी battery technology भी बहुत ही basic level की है, इसलिए आपको देखने को मिलता होगा, कि अगर phone के थोड़ी से mh भी बढ़ जाते हैं, तो phone मोटा हो जाता है, अगर 6000 mh का कोई आप phone लेते हैं, तो वो अगर उसक technology इतनी आगे नहीं बन किया रही, तो इतनी जादा power को आप इतने पतले suit में कैसे डालेंगे, इसका answer अभी नहीं है, और ऐसा कोई भी विशकार नहीं हो है, so that means, यह technology भी अभी हम possess नहीं करते, repulsor, blaster और यह सारी जो technology है, यह भी हम possess नहीं कर सकते, because उसके लिए energy चाहिए, उसके लिए बहुत firing power चाहिए, जो कि इतने पतले suit में डालना लगभग नामुम्किन है, और लगभग मैंने इसलिका क्योंकि कुछ भी हो सकता है future में, तो मैंने आपको बता दिया कि जो Avengers की जो technology है, और बहुत सारी technology के बारे में आप फिर कभी बात करेंगे, आज मैंने ब flight timing इतनी हो के वो पूरे दिन उड़ सके, जो jet engines जो बने हैं, उसकी flight timing भी 45 minutes, 10 minutes, 15 minutes ऐसे होती है, उससे जाधा नहीं उड़ सकता हो, तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो उसे like करें, अपने दोस्तों के साथ share करें, cyber security और ethical hacking में इंटरस्ट दिस्रिप्शन चे को एक नई चीज बताता हूँ, technology की पारे में daily एक नई चीज समझाता हूँ, सिखाता हूँ आपको, लेके आता हूँ आपके सामने, बहुत rare है, बहुत मुश्किल से देखने को मिलता है, मैं इसके लिए बहुत मैनत करता हूँ, आपसे बस मांगता हूँ, एक सब्सक्रिप बहुत जादा देखने को मिलते हैं, तो बहुत सारी ऐसी side technologies भी हैं, जो हमाँ पर इस्तिमाल होती है, जो भी हैं लेकिन इस level की नहीं है, मैं मत आपसे एक लिए वीडियो में, thank you so much and goodbye. झाल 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 झाल